इंसानों के दुस परिणामों का भुकतान जानवरों को भुगतना पड़ रहा है समुंद्र को दे रहे हैं विशाल जक्म इंसान खुद रख रहा है बरबादी की बुनियाद समुंद्री लहरों में देखिए इंसानी तबाही जिन्दगी और मौत कुद्रत की वो सच्चाई है जिसे जुटलाया नहीं जा सकता जिन्दगी मौत में बदल जाती है और मौत जिन्दगी में इंसानों को लगता है कि समुंद्र कभी मरते नहीं लेकिन ये गलत है समुंद्र भी मरते हैं हाला कि इनसान उन्हें मरता हुआ नहीं देखते लेकिन सच तो ये है कि समुंद्र के भी मौत होती है ये जो आप अपने आखों के सामने मंजर देख रहे हैं ये समुंद्र को तिल-तिल मार रहा है तो आज हमने सोचा क्यों ना समुंद्र के पास ही चला जाए जो सदियों से जिन्दगी का तमासा देख रहे हैं जो इस काल चक्र के सबसे बुड़े गवा है हमारा अंदाजा सही निकला थोड़ी सी खामोशी के बाद समुंद्र ने अपने जखमों के बारे में बताना सुरू कर दिया देखते ही देखते सब पानी से कच्छों में तब्दील हो गया समुंद्र नदी समुंद्र किनारा याने जिनके सहारे जिंदगी कुद्रत की खुबसूर्ती को देखने का होसला कर पाती है वहीं आज बक्सूर्ती के पैरो तले दबा है यह समुंद्री तट गवा है इनसानी लापर वाही का यह समुंद्री तट गवा है तडपती हुई मचलियों का यह समुंद्री तट गवा है इनसानी कर्तूतों से होने वाली तबाही का और यह कल्यूक का सच है मौत को गले लगाते हुए बेजुबान जानवरों का जिसका एक मात्र कारण इंसान है लेकिन ये इंसान कहां मानने वाले हैं याद रखो कुदरत ये प्रकृती सब कुछ देती है लेकिन इंसान जब उसका रास्ता रोकने की कोशिस करता है तो मजबूरन उससे अपना रास्ता साफ करना पड़ता है जो तबाही जो आन बान का नुकसान तुम देखते हो ये कुदरत के उसी गुसे का सबसे छोटा सा नमूना है जो सिर्फ ये कहने की कोशिस करता है कि ये इंसान समल जाओ, हुस में आ जाओ, कहीं कयामत ना देखनी पड़े आज के लिए सिर्फ इतना ही, ऐसी ही और जानकारी के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें सच काईन झाल